So hello guys, my name is Vikas और आज हम सीखने वाले हैं कि हम ज़्यादा साइज़ वाली फ़ोटो या डॉक्यूमेंट्स को कैसे उसके साइज़ को रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फॉर एग्जांपल जैसे एक मेरे पास फ़ोटो है, जैसे कि ये वाली फ़ोटो है, ठीक है। तो आप इसमें देख सकते हो इसका जो फ़ोटो इन्फॉर्मेशन में इसका जो फाइल का साइज़ है वो है तीन एम बी का, जैसे कि आपको दिख रहा होगा, ठीक है। अब हमें इसे तीन एम बी से रिड्यूस करके आ, कम साइज़ में कन्वर्ट करना है। तो चलिए आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सिंपली आपको क्या करना होगा, आपको गूगल में ओपन कर लेना है। वहाँ पर सिंपली आपको क्या लिखना होगा, फ़ोटो कंप्रेसर। तो ठीक है, हमने लिख लिया फ़ोटो कंप्रेसर और यहाँ पे जाके आपको फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। एंड then उसको उसके बाद आपको क्या करना है, अपलोड फाइल पे क्लिक करना है, ठीक है। अपलोड फाइल पे गए और जो भी फ़ोटो या डॉक्यूमेंट आपको साइज़ जिस जिस भी फ़ोटो या डॉक्यूमेंट का साइज़ रिड्यूस करना है उसे आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो फॉर एग्जांपल जैसे मैंने ये वाली फ़ोटो ली थी तो मुझे इसका साइज़ जैसे कि कम करना है। तो ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा और उसके बाद आपको यहाँ से फ़ोटो डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। तो देखिए गाइस मेरा हंड्रेड परसेंट ये क्या हो गया, कम इसका साइज़ है, कम हो चुका है, ठीक है। अब मुझे सिंपली इसको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसे डाउनलोड कर देता हूँ। डाउनलोड ऑल से भी आप कर सकते हो एंड डाउनलोड से भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने डाउनलोड कर दिया, ठीक है। तो अब मुझे डाउनलोड में जाना है एंड then इसको ओपन करके देखना है कि अब इस फाइल का साइज़ क्या है, ठीक है। तो गाइज़ ये देख सकते हैं आप, हमारे पास एक फ़ोटो है। अब हम इसका सिंपल गैलरी में जाके इसका साइज़ देखते हैं कि ये कितने कितनी कम हुई है हमारे पास फ़ोटो, ठीक है। कितना इसका साइज़ कितना कम हुआ है, ठीक है। तो सिंपली हमें क्या करना होगा, डाउनलोड में जाना है अपनी फाइल में। तो गाइज़ ये हमने फाइल हमने फाइल ओपन कर दी। अब डाउनलोड में जाना है। अब यहाँ पे देखना है जो हमने फ़ोटो जो हमने डाउनलोड की है वो देख सकते हैं आप तीन एम बी की थी, बट अब हमने इसको कर दिया है रिड्यूस। इसका साइज जो है रिड्यूस करके कितना आ गया है, छः सौ अड़तालीस के बी में ये आ चुका है, ठीक है। तो इस तरह गाइज आप क्या कर सकते हो, अपने फ़ोन से गूगल पे जाके ज़्यादा एम बी या ज़्यादा के बी वाले फ़ोटोज़ या डॉक्यूमेंट को आप उसका साइज़ क्या है रिड्यूस कर सकते हो। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिएगा एंड ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा।